कर दिखाओ कुछ ऐसा दुनिया बनना चाहे आपके जैसा हेलो दोस्तों मैं काजल अगरवाल हमारे पे सच्ची कही बाते पर आपका स्वागत करते हैं आज की वीडियो में हम बताएंगे कि मौद का भी अपना अलग रोब है किसीने खूप कहा है मौत से किसकी यारी है आज मेरी तोकल तेरी बारी है दोस्तों मौत एक सच्चाई है इसमें कोई एब नहीं क्या लेकर जाओगे यारो कफन में कोई जेब नहीं जिन्दगी सारी उम्र समल चली तो पैरों पर मौत ने आते ही कहा मुझे तो चार कंधे चाहिए सारी उम्र कोई जीने की वज़ा नहीं पूछता लेकिन मौत वाले दिन सब पूछते हैं यार कैसे मर गी दोस्तों जब तुम पैदा हुए थे तो तुम रोए थे जबकि पूरी दुनिया ने जश्न मनाया था अपनी जिन्दगी ऐसे जीओ जिस दिन तुमारी मौत हो और पूरी दुनिया रोए और तुम जश्न मनाओ मौत को तो मैंने कभी देखा नहीं पर यकीनन बहुत खुबसूरत होगी जो भी मिलता है उसी का हो जाता है दोस्तों अपने वजूर पर इतना ना इतराओ कि जिन्दगी ये तो मौत है तुझे महलत देती जा रही है मौपत और मौत दोनों पिन बुलाएं महमान हैं कभ आ जाएं कोई नहीं जानता लेकिन दोनों का काम एक ही है एक को दिल चाहिए और दूसरे को धड़कन दोस्तों पचास का कफन आएगा पान सुब में दफन हो जाएगा यू करता है गुरूर इस शरीर पर एक दिन मिट्टी में ही मिल जाएगा तकलीफ तो जिन्दगी देती है मौत को तो लोगों ने यूही बदनाम कर रखा है शम्शान की राख को देखकर मन में एक खयाल आया सिर्फ राख होने के लिए इंसान जिन्दगी बर इतना जलता है यारो कद्र करनी है तो जीते जी करो अर्थी उठाते वक्त तो नफरत करने वाले भी दोवासू बहा देते हैं मौत मांगते हैं तो जिन्दगी खफा हो जाती है जहर लेते हैं तो वो भी दवा हो जाती है तू बताए दोस्त क्या करूं जिसको भी चाहा वो बेवफा हो जाती है शम्शान के बाहर लिखा था मनजिल तो तेरी यही थी बस जिन्दगी बीते आते आते क्या मुला तुझे इस दुनिया से तेरे अपनों ने ही चला दिया तुझे जाते जाते दोगज जमीन ही सही मेरी मालकियत तो है ए मौत तूने मुझे जमिदार कर दिया दोस्तों मौत का आलम देखकर तो जमीन भी दोगज जगए दे देती है फिर यह इनसान क्या चीज है जो जिन्दा रहते दिल में जगए नहीं देते आपको मारा वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक करें